हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग? मैं उम्मीद करती हूँ आप सभी लोग एकदम स्वस्थ होंगे। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, आज हम कवर करने वाले हैं Bharat Ratna, जो 2024 में जिनको ये पुरस्कार मिला है। इसी के साथ मैं आपको बता दूं कि अब जैसे आपको पता है कि एग्जाम आने वाला है, तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से भी ये एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स में से एक हो जाता है, क्योंकि करंट अफेयर्स में से इसमें से क्वेश्चन आ सकते हैं। तो इन जनरल Bharat Ratna शुरू कब से हुआ था या किसको दिया जाता है, वो ब्रीफिंग भी मैं आपको इस video में देने वाली हूँ। video को शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले जाकर RBE को सब्सक्राइब कीजिए। इसी के साथ आप देख सकते हैं यूट्यूब पर हमने अलग अलग प्लेलिस्ट बना दी हैं और आप लोगों के लिए ब्रांड न्यू हमने करंट अफेयर्स हम लेकर आए हैं जो जनवरी 2023 यानी पिछले साल से लेकर मई 2024 तक, जो कि एग्जाम में आपके करंट अफेयर्स पूछे जाने की सबसे ज़्यादा पॉसिबिलिटी है। तो ये सारी चीज़ें हमने आपको आ, आ, हमने डाल दी है, तो आप बिल्कुल आ, आपके एप्लीकेशन को भी, आप टेलीग्राम चैनल को भी डाउनलोड कर लीजिएगा ताकि उसको ज्वाइन कर लीजिएगा और आप इसमें आप देख सकते हैं। इसी के साथ अब हम बात करते हैं इंपॉर्टेंट की पॉइंट्स की Bharat Ratna से रिलेटेड। तो Bharat Ratna, जिसको ज्वेल ऑफ इंडिया या फिर भारत का रत्न भी कहा जाता है, वो हमारा सबसे सर्वोच्च पुरस्कार यानी सबसे हाईएस्ट ऑर्डर का सिविलियन अवार्ड है। इसी के साथ दिया ये कौन देता है? ये इंडिया के जो प्रेसिडेंट है यानी जो राष्ट्रपति है वो देते हैं। कब से स्टार्ट हुआ था? 2 जनवरी 1954, 2 जनवरी 1954 को ये स्थापित हुआ था। और ये जो अवार्ड दिया जाता है, पहले था कि कुछ फील्ड्स में अगर एक्सेप्शनल काम किया होगा, बहुत अच्छा काम किया होगा तब दिया जाएगा, लेकिन आई थिंक 1966 के बाद से ये फील्ड हटा दी। किसी भी फील्ड में अगर अच्छा काम किया होगा यानी अनएक्सेप्शनल काम किया होगा, बिल्कुल एक्सीलेंट वर्क किया होगा, तो ये अवार्ड दिया जाता है। तो ये किसी भी भेदभाव यानी बिना किसी डिस्टिंक्शन के दिया जाता है। इसी के साथ ये अवार्ड स्टार्टिंग में मैं आपको बता रही थी कि कुछ फील्ड्स में ही रिलेटेड था, जैसे आर्ट, लिटरेचर, साइंस या पब्लिक सर्विसेज, लेकिन ये क्राइटेरिया बढ़ा दिया कि हर एक फील्ड आप इसमें, सॉरी 1966 नहीं है, 2011, दिसंबर 2011 के बाद से ये फील्ड हमने एक्सपेंड कर दी। इसके साथ जैसे हायरार्की होती है कि मान लीजिए प्रेसिडेंट या फिर प्राइम मिनिस्टर सबसे पहले जो है वो आएंगे, सबसे पहले रैंक पे आएंगे। इसी तरीके से अगर किसी भी पर्सनालिटी को Bharat Ratna अवार्ड दिया जाता है तो उनकी रैंक सेवेंथ में काउंट होती है। तो ये जो है भारतीय वरीयता क्रम में सातवें स्थान पर है। आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके का दिखता है Bharat Ratna अवार्ड। तो ये जो जिनको भी Bharat Ratna दिया जाता है उनको एक सर्टिफिकेट, जिसको सनद बोला जाता है, जिस पे प्रेसिडेंट के साइन होते हैं, वो दिया जाता है। इसी के साथ एक पीपल के पत्ते की तरह का अवार्ड दिया जाता है और कोई भी मनी यानी आ, कुछ भी रुपए का अवार्ड इसमें नहीं मिलता। दो साइड्स हैं अवार्ड की, तो ऑबवर्स यानी फ्रंट साइड पे क्या है कि सूरज का एक सिंबल है, सन का एक सिंबल है, इमेज है जिसपे Bharat Ratna लिखा हुआ है पीपल के आ, पत्ते की शेप पर। इसी के साथ बैक साइड पर जो हमारा एम्बलम है, जो हमारा चिन्ह है, सत्यमेव जयते जयते जिसका मोटो है, तो ये चीज दिखाई गई है। चलो, सबसे पहले रेसिपिएंट्स, क्योंकि 1954 में शुरू हुआ है तो दो जनों को ये अवार्ड दिया था। एक हमारे फिजिसिस्ट थे सीवी रामन जी, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसी के साथ दूसरे जो थे वो हमारे, सॉरी तीन जने थे, जो फॉर्मर गवर्नर जनरल थे सी राजगोपालचारी, जो इंडिपेंडेंट इंडिया के पहले गवर्नर जनरल थे, इंडियन थे, सी राजगोपालचारी जी, इनको दिया था। इसी के साथ जो पहले प्रेसिडेंट थे सर्वपल्ली राधाकृष्णन, तो तीन लोगों को दिया गया था। किन किन को? सी वी रामन जी को, सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी को और सी रा, राजगोपालचारी जी को। इसी के साथ जो ओरिजिनल स्टेटसेस थे इसके, यानी जो मूल कानून जो था उसमें ये था कि मरने के बाद ये नहीं दिया जा सकता, ठीक है। लेकिन ये 1966 में चेंज कर दिया क्योंकि आ, इनको लाल बहादुर शास्त्री जी जिनकी डेथ हो गई थी, इनको ऑनर करना था, तो ये पहले ऐसे इंसान बने जिनको ये अवार्ड दिया गया था मरणोपरांत, यानी प्रोसेस में। नेक्स्ट, सचिन तेंदुलकर, मतलब ये कुछ फैक्ट्स हैं। तो सचिन तेंदुलकर जी हैं, ये इन्हें 40 की उम्र में, यानी सबसे यंगेस्ट इंसान है जिनको ये अवार्ड दिया गया है। इसी के साथ डोंडो केशव कार्वे, ये सबसे ज़्यादा ओल्डेस्ट लिविंग बीइंग है, यानी आप कह सकते हो कि ये उम्र दराज प्राप्त करता थे। इनको हंड्रेड बर्थडे पर दिया गया था 1958 में। इसी के अलावा सबसे पहले सिंगर जिनको ये अवार्ड दिया गया था वो कौन थी? एम एस सुब्बुलक्ष्मी जी, ठीक है, इनको 1998 में अवार्ड दिया गया था। अच्छा, इसी के साथ मेनली ये जो अवार्ड दिया जाता है इंडिया बॉन्ड सिटीजन, यानी नॉर्मली इंडियन सिटीजन्स को दिया जाता है, लेकिन ऐसी कुछ पर्सनैलिटीज रही हैं जो कि आप कह सकते हो दो नॉन इंडियंस हैं और एक नेचुरलाइज्ड इंडियन सिटीजन है, उनको दिया गया है, जैसे मदर टेरेसा। इसी के साथ इन दोनों को, यानी एक तो आपके पाकिस्तान के सिटीजन बन गए थे बाद में, लेकिन इंडिया में बॉन्ड हुआ था इनका, अब्दुल गफ्फार खान और नेल्सन मंडेला जी, इन तीनों को ये अवार्ड दिया गया था। और इसके अलावा मैं आपको एक और बात बता दूं, Bharat Ratna जो है वो दिया जाता है, अब तक कभी भी सस्पेंड नहीं हुआ है, सिर्फ दो बार सस्पेंड हुआ है, 1977 और 1992।
1992 में सुभाष चंद्र बोस जी को Bharat Ratna अवार्ड, मतलब ये था कि 1992 में सस्पेंड कर दिया था, लेकिन रेसिपिएंट आ गए थे तो बाद में अवार्ड दिया गया था। तो क्यों सस्पेंड हुआ है मैं आपको ये भी बता देती हूँ। 1992 में नेताजी सुभाष चंद्र बोस को नॉमिनेट किया कि इनको हम अवार्ड देने वाले हैं, लेकिन क्योंकि बहुत सारे कंट्रोवर्सी रिलेटेड है इनकी डेथ से, तो बहुत सारे क्वेश्चंस रेज होने लगे कि किस तरीके से दिया गया, on what grounds, this and that. तो इसी वजह से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इस अवार्ड को सस्पेंड कर दिया और उसको वापस विड्रॉ कर लिया। तो इसलिए 1992 में बोला जाता है कि ये सस्पेंड हो गया। इसी के साथ जब Bharat Ratna देने की बात आई हमारे पहले एजुकेशन मिनिस्टर को, ठीक है, सबसे पहले शिक्षा मंत्री जो मौलाना अबुल कलाम आज़ाद थे, उनको देने की बात की गई, तो इन्होंने इज्जत के साथ मना कर दिया क्योंकि ये उसी कमेटी का हिस्सा थे, तो इसलिए इनको बाद में 1992 में बहुत बाद में दिया गया पोस्टमसली यानी मरणोपरांत। चलिए अब हम बात करते हैं 2024 के Bharat Ratna अवार्डीज की। सबसे पहले है कर्पूरी ठाकुर, ये बेसिकली इलेवेंथ सीएम थे बिहार के। इसी के साथ इन्होंने क्या चीज शुरू की थी, स्टेट गवर्नमेंट जॉब्स में रिजर्वेशन सिस्टम। कौन थे? कर्पूरी ठाकुर जी। इसी अगला है एम एस स्वामीनाथन, मनकोम्बी संबिस्वान स्वामीनाथन, आपने पक्का पढ़ा होगा, फादर ऑफ ग्रीन रेवोल्यूशन। तो ये ग्रीन रेवोल्यूशन के जनक, इनको हरित क्रांति के जनक कहा जाता है, तो इनको भी Bharat Ratna से नवाजा गया है। सिंपल। अगले हैं पीवी नरसिम्हा राव, यानी पमुलापार्थी वेंकट नरसिम्हा राव, इनका आपने नाम डेफिनेटली सुना होगा। हमारे इंडिया के नाइन्थ प्राइम मिनिस्टर थे और पहले प्राइम मिनिस्टर थे, पहले आप कह सकते हो कि प्राइम मिनिस्टर थे, मुख्यमंत्री थे जो कि साउथ इंडिया, दक्षिण भारत से थे। इसी के साथ इन्होंने बहुत सारे इंडिया इकोनॉमी यानी कि भारत की अर्थव्यवस्था में बहुत सारे सुधार किए थे। तो अब तक आपने तीन पढ़े, कौन कौन से? कर्पूरी ठाकुर, एम एस स्वामीनाथन और पीवी नरसिम्हा राव। इसके साथ अब आपको लर्न करने आसान है क्योंकि अगले जो दो तीन है ना सब पीएम है, जैसे लाल कृष्ण आडवाणी जी, तो ये एक पॉलिटिशियन है जो बीजेपी के आप कह सकते हो को फाउंडर भी माने जाते हैं। इसी के साथ इन्होंने जो है एक बहुत बीजेपी को बहुत ज़्यादा एक राइजिंग फेज दिया था, किस तरीके से राम जन्मभूमि मूवमेंट का श्रेय भी इन्हीं को जाता है। अगला है चौधरी चरण सिंह, तो तीन तो हो गए पीएम और एक हो गए कर्पूरी ठाकुर जो सीएम थे बिहार के, और एक हो गए एम एस स्वामीनाथन जो कि ग्रीन रेवोल्यूशन के फादर कहे जाते हैं। तो एटलीस्ट आपको पांचों नाम जरूर लर्न कर लेने हैं। चौधरी चरण सिंह की बात करूं अगर मैं, तो ये फिफ्थ प्राइम मिनिस्टर थे। इसी के साथ इनको चैंपियन ऑफ इंडिया पीजेंट्स यानी आप कह सकते हो कि किसानों के चैंपियन के रूप में जाना जाता है, इनका ये निकनेम आप कह सकते हो। इसी के साथ इनको आप रेडिकल लैंड रिफॉर्म मूवमेंट जो हुआ था, यानी जो भूमि सुधार उपाय इन्होंने लाए थे, कृषि क्षेत्र में पूरी यूनिटी ये लेकर आए थे, बहुत सारे एक्ट, बहुत सारे आप कह सकते हो एक्ट इन्होंने इम्प्लीमेंट किए थे जो किसानों से रिलेटेड थे। He was the founder of political party Lok Dal in 1980। ये 1980 में लोकदल के संस्थापक थे। तो गाइज ये थे पांच लोग जिनको Bharat Ratna में से 2024 में नवाजा गया है। तो आपको ये ज़रूर लर्न करने हैं। इसी के साथ आप हमारे टेलीग्राम चैनल RB अंडरस्कोर एस को भी आप ज्वाइन कर सकते हैं ताकि आपको सबकी पीडीएफ टाइमली मिलती रहे, सभी नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहे। हमारी वेबसाइट का लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, तो ज़रूर जाकर विजिट कीजिए। और जितने भी मॉक टेस्ट हैं आप देख सकते हैं, बहुत सारे मॉक टेस्ट आपके पास अवेलेबल हैं, तो आप उनको Attempt कर सकते हैं so that you can evaluate your preparation. इसी के साथ हमारी एप्लीकेशन को आप आज ही डाउनलोड कर सकते हैं और वहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट बैचेज अवेलेबल हैं। फॉर एग्जांपल ऑफिसर बैच है जिसमें सारे सब्जेक्ट्स आप कह सकते हो हमने कंबाइन किए हुए हैं, तो अगर आपको होल सोल preparation करनी है officer batch is the one. Otherwise we also have individual batches जिसमें आप एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट की preparation कर सकते हो। तो आज के लिए इतना ही, हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट video में, तब तक के लिए have a good day and good bye.